दमस्कार वेब दुन्यागी खबरों में एक बार फिर से आपका स्वागत है और इस बार बात करेंगे बाबार रामदेओ बाबार रामदेओ परोसेंगे खाना जी हाँ लबबक सभी तरके प्रोडक्स बाजार में उतार कर मार्केट पर कबजा कर चुके बाबा राम देओ की पतंजली ब्राण ने अब रेस्टोरेंट की शुरुआत की है पतंजली चंडिकड़ के नजीक पोश्टिक नाम से अपना पहला रेस्टोरेंट खोला है जहां घर जिसा शुद्ध और सात्वी खाना परोसे जाने का दावा किया जा रहा है हलाकि अभी तक इस रेस्टोरेंट का उपचारिक भूप से उन्भाटन नहीं हुआ है चंडिकड़ के पास शिरखपूर में इंडियानो होटल में पतंजली के पोश्टिक रेस्टोरेंट की शुरुआग की गई है रेस्टोरेंट की बीवार और यहां तक की मेनू कार्ट पर भी बाबा राम देओ और आचारे बाल कुरुषन की फोटो लगाए गए है अब रेस्टोरेंट बाबा राम देओ का है तो स्वाबा विक तोर पर यहां केवल शाकाहरी भोजनी परोसा जाएगा और केवल शाकाहरी नहीं आयूर्वेक पद्दती पर खरा उतरने वाला ही खाना यहां मिलेगा इसका इंटीर घरेरू स्टाइल में जाकी वस्तुए लकडी और ताम देखी है यहां की लाइटिक और डिजाइन में भी पतंजली पराण की जलग साफ मज़रा दी है रेस्टोरेंट के मेनू कार्ट पर लोगों को स्वस्त रहने के टिब्स भी दिये गए है आचारेबाल कुरुष्ण ने संदीश देटी वे लिखा है कि अच्छी सेहत वर्दान नहीं है बलकि हमारे खान पान पर निर्भर कर सकती है वही स्वामी राम देव के और से लिखा गया है कि पतंजली दुनिया भर में भारत की प्राचीन धरोहर का एंबिसेडर है इस नए रेस्टोरेंट में में सभी पोष्टिक तत्वों मौझूद रहेंगे तो चलिए तयार हो जाएए रेस्टोरेंट में आयुमेदिक शुद्ध खाना खाने के लिए